हाय, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आई होप आपके एग्ज़ाम भी बहुत अच्छे जा रहे होंगे। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा BEVAE- 181 और बुक का नाम है हमारा environmental study. और ये जो बुक है आपका और इसमें जो एग्ज़ाम में पेपर आएंगे वो आपके mcq टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ओनली mcq ही आता है और 50 नंबर का ही ये पेपर होता है। तो इस वीडियो में हम ओनली previous year के question paper को डिस्कस करेंगे। सो गाइस, इस बुक का हम पहला जो पेपर कवर करेंगे जो कि आप देख सकते हैं ये फरवरी का है और 2021 का है। और गाइस एक और चीज़ मैं बता दूं, मैं भी इसमें कोई ऑप्शन अगर गलत हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो पहला जो हमारा mcq है आप देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किस रिपोर्ट पुस्तक में धारणीय सतह विकास, इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। तो इसको सबसे पहले औपचारिक रूप से किसने, किसने परिभाषित किया है, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन जो होगा 3 नंबर जो है वो करेक्ट होगा, जो कि है आवर कॉमन फ्यूचर। अगला जो हमारा जो mcq है वो है निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र द्वारा अपनाए गए 17 धारणीय विकास लक्षणों में से एक नहीं है, कौन सा नहीं है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो इसमें आपका ऑप्शन जो होगा 4 नंबर है जो कि है पर्यटन और यात्रा, ये जो है ये आपका करेक्ट आंसर है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है हमारा निम्नलिखित में से कौन सा मानव परिवर्तन पर्यावरण का उदाहरण है। यानी कि देखिए मनुष्य के द्वारा जो एक तरह से पर्यावरण में परिवर्तन होता है तो उनमें से आपका कौन सा ये ऑप्शन जो दिया गया है करेक्ट है। ये आपका पहला वाला यहाँ पर ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा, कृत्रिम झील। अब हम अगले 4 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं जो कि है हमारा निम्नलिखित में से किसमें वन महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाता है। वन मतलब जंगल जो है, तो इसमें आपका 3 नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा जो कि है कार्बन डाइऑक्साइड का पुनर्जनन, यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है ना रीजनरेट होता है वो चीज़ें। ओके, अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा 5 नंबर है, निम्नलिखित में से विश्व के कौन से क्षेत्र में 50% से अधिक पौधों की जो प्रजातियां है वो पाई जाती है, 50% जो प्रजातियां है। तो ये आपका आंसर 1 नंबर होगा जो कि है उष्णकटिबंधीय वर्षावन। अब ये जो है ये वर्षावन है और ये जो वन होते हैं ना इसमें काफ़ी मात्रा में जो है पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती है। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा 6 नंबर, निम्नलिखित वनों में से किनमें अधिकतम छत्राग्नि जो वन होते हैं ना वो पाई जाती हैं या होती हैं। तो इसका ऑप्शन आपका 3 नंबर होगा सवाना वन। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा 7 नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि अपशिष्ट निपटान स्थलों के पास रहने वाले जो समुदायों को अपशिष्ट उत्पन्न करने वाले समुदायों से कम आर्थिक लाभ मिलती है, और ये वाक्य जो है निम्नलिखित में से कौन सी असमानता को व्यक्त करती है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो 2 नंबर होगा जो कि है सामाजिक असमानता। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा 8 नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से किस समुदाय में प्रबंधकर्ता का जो प्रबल बोध नहीं होता है। तो ये आपका ऑप्शन होगा सेकंड नंबर जो कि है जनजाति समुदायक। अगला जो हमारा क्वेश्चन है नौ नंबर, तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मत प्रकृति को माँ के रूप में जिसे साधित नहीं किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन जो होगा दो नंबर, जो कि है भारतीय मत। अगला जो दस नंबर हमारा क्वेश्चन दिया गया है, आप देख सकते हैं कि जल चक्र को संचालित करता है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन, तो इसमें आपका दो नंबर होगा सूर्य। सूर्य जो है जल चक्र को संचालित करता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि हमारा ग्यारह नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि रसायन संश्लेषी जीवाणु जो है, तो इसका आंसर होगा हमारा ए नंबर जो कि है भक्षपोषी। अगला जो हमारा बारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है वो है हमारा औसत समुद्र सतह के ऊपर डैश मीटर जीवन नहीं पाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर तीन नंबर होगा जो कि है आठ हजार मीटर। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा तेरह नंबर है, तो इसमें आपको करना है पारिस्थितिक तंत्र में जीवों का अपघटन डैश के द्वारा होता है। पारिस्थितिक तंत्र को हम लोग इकोसिस्टम बोलते हैं, तो इसमें आपका जो सही ऑप्शन है वो दो नंबर है जो कि है विघटन। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि चौदह नंबर है कि दस हज़ार बीसी और लगभग अठारह सौ एडी के बीच जनसंख्या में वृद्धि डैश के साथ मेल खाती है, यानी किसके साथ मेल खाती है। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो एक नंबर होगा जो कि है कृषि में वृद्धि के साथ मेल खाती है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि है पंद्रह नंबर, इसमें आपको करना है कि चौदहवीं शताब्दी में यूरोप और एशिया में आधे से अधिक जनसंख्या मर गई थी और उसके पीछे कारण क्या था। फर्स्ट नंबर आंसर होगा जो कि है बुबोनिक प्लेग, एक बीमारी थी जो कि बहुत डेंजर उस टाइम I थी, इसके कारण आधे से लोगों की जनसंख्या कम हो गई। अब अगला जो क्वेश्चन है जो कि सोलह नंबर, इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा आनुवंशिक रोग नहीं। आनुवंशिक रोग आपको पता होगा, अब मैं समझा नहीं रही हूँ। तो इसका रीज़न है वो तीन नंबर होगा जो कि मलेरिया जो है ये आनुवंशिक जो बीमारी का कारण नहीं है। अब हम नीचे आते हैं और नीचे में सत्रह नंबर क्वेश्चन में आपको दिया गया है मैचिंग करना है, तो ये सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें से आपको मिलाना है कौन सा सही है, ये मैं नहीं बता रही हूँ, आप इसको खुद से ट्राई करिएगा। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि अठारह नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि शंकुधारी वृक्ष वनों में जो मृदा, मृदा मीन्स होती है मिट्टी, तो यहाँ पर आपका दो नंबर जो ऑप्शन है वो सही है जो कि अम्लीय तथा खनिज की कमी वाली मिट्टी होती है। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 19 नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि ऐसे जीव जो जड़ जमाए पौधे के तने और पत्तियों से संलग्न करते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं, तो इसमें आपका ऑप्शन तीन नंबर होगा जो कि है परिपादप। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है 20 नंबर कि महासागर के किस मंडल में तापमान, प्रकाश, लवण तथा आर्द्रता सबसे अधिक जो है वो परिवर्तनशील होती है, यानी कि बदलती रहती है। तो इसमें आपका जो ऑप्शन है वो दो नंबर होगा सही, जो कि है अम्बुदी क्षेत्र। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं, जो कि हमारा 21 नंबर है। तो इसमें आपको करना है ज्वादन मुखन एक संक्रम क्षेत्र होता है डैश प्रतिनिधित्व करता है, किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो इसका ऑप्शन चार वाला सही होगा, जो कि बेजोड़ पारिस्थितिक लक्षणों तथा जीवित समुदायों का करता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है 22 नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा वनोन्मूलन, जिसको हम लोग बोलते हैं वन कटाई, का प्रमुख कारण क्या है? तो इसमें आपका ये तो सारे कारण है, बट मोस्टली जो है वो आपका तीन नंबर इसमें होगा, जो कि है स्थानांतरित कृषि। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में, जो कि हमारा तेईस नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि यात्री कबूतर किसके कारण प्रजातियों के हास्य का आदर्श उदाहरण है? तो इसका जो आंसर होगा वो एक नंबर होगा कि है वास निवास, यानी कि रहने का स्थान। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 24 है। तो इसमें आपको करना है कि मछली एवं चावल की फसलों की अत्यधिक हानि करने वाले जो खरपतवार होते हैं ना, उनका नाम, यानी कि मछली और चावल की जो फसलें हैं ना, उसको सबसे अधिक कौन जो है नुकसान पहुंचाते हैं? तो इसमें तीन नंबर आपका ऑप्शन सही होगा, जो कि है हमारा गोल्डन एप्पल स्नेल। इस पिक के थ्रू आप देख सकते हैं कि ये कैसे प्राणी है। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 25 है। तो इसमें आपको करना है कि कृत्रिम व्यसेचन डैश के संरक्षण के लिए उपयोगी रहा है। तो क्या उपयोगी रहा है? तो इसका ऑप्शन दो नंबर होगा, जो कि है छिपकलियों। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो 26 में आपको करना है कि निम्नलिखित में से जैव विविधता यानी कि बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट की प्रमुख विशेषता नहीं है। तो इसमें आपका चार नंबर ऑप्शन सही होगा, जो कि बड़ी संख्या में विदेशी प्रजातियां। अगला जो क्वेश्चन है 27 है, तो इसमें आपको करना है कि भारत में निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा जो जैव विभिन्नता यानी कि बायोडायवर्सिटी का हॉटस्पॉट है। तो इसमें आपका ऑप्शन एक नंबर होगा, जो कि है सुंदरबन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 28 कि भारत में निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक आनुवंशिक विविधता पाई जाती है? तो इसका ऑप्शन एक नंबर होगा, जो कि चावल। चावल में सबसे अधिक आनुवंशिक जो विविधता है वो पाई जाती है। अगला जो क्वेश्चन है 29, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के जल की अधिकतम प्रतिशत उपलब्ध उपलब्ध मीन्स पाई जाती है। तो सबसे अधिक नदी का जल जो है वो पाया जाता है।
अगला जो क्वेश्चन है जो कि तीस नंबर है, निम्नलिखित पारिस्थितिक तंत्र में किसी एक में सबसे अधिक जैव विभिन्नता पाई जाती है, यानी कि इकोसिस्टम में सबसे अधिक जो बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, तो इसका आंसर होगा एक नंबर जो कि है मेघवाड़। अगला जो क्वेश्चन है थर्टी वन है, तो इसमें आपको करना है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले कितना जल हम सबके लिए हमेशा इजी से उपलब्ध होती है, यानी कि पाई जाती है। तो इसका ऑप्शन ए होगा जो कि है ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट ये हमारे लिए अवेलेबल रहती है। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि थर्टी टू है, तो इसमें आपको करना है कि भारत में वो मृदा जिसमें कार्बनिक तत्वों की कमी होती है और जिसकी उर्वरता कम होती है वो कौन सी मिट्टी है। तो मृदा मीन्स होती है मिट्टी, तो इसमें आपका जो ऑप्शन होगा वो तीन नंबर होगा जो कि है हमारा मरुस्थल क्षेत्र की मृदा, यानी कि जो मरुस्थलीय क्षेत्र होते हैं वहाँ की मिट्टियाँ। अगला जो क्वेश्चन थर्टी थ्री है कि निम्नलिखित में से कौन सा तरीका जो है मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए उपयुक्त नहीं है, यानी कि अगर मिट्टी को अपरदन से बचाना है तो उसके लिए इनमें से कोई भी तरीका नहीं है। तो ये ऑप्शन आपका दो नंबर होगा जो कि कुल। अगला जो क्वेश्चन है हमारा थर्टी फोर है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से ऊर्जा के परंपरागत स्रोत को पहचानना है। तो इसमें से ऑप्शन एक नंबर होगा जो कि है जैव मात्रा। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा थर्टी फाइव, तो इसमें आपको करना है एक बायोमास गैसीफायर रूपांतरित करता है, क्या चीज़ को रूपांतरित करता है, तो ये ऑप्शन दो नंबर होगा जो कि है गैसीय ईंधन को ठोस ईंधन में बदलता है। अब आते हैं नेक्स्ट जो कि थर्टी सिक्स है, तो इसमें आपको करना है कि ईंधन सेल के लिए सबसे उपयुक्त ईंधन कौन सा है, तो ये आपका ऑप्शन तीन नंबर होगा जो कि हाइड्रोजन है। अगला जो क्वेश्चन है थर्टी सेवन की जैव भौतिक धारण क्षमता वह है डैश जनसंख्या है जिससे प्रौद्योगिकी के दिए गए सतह पर के संसाधनों द्वारा समर्थित किया जा सकता है। तो ये जो है इसका ऑप्शन तीन वाला होगा जो कि संपूर्ण है। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा थर्टी एट, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो इन चारों में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो चार नंबर ऑप्शन आपका सही होगा जो कि है क्लोरीन। अगला जो क्वेश्चन है थर्टी नाइन है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जलवायु परिवर्तन से संबंधित नहीं है, मतलब उससे संबंधित नहीं है, इन संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर दो नंबर होगा जो कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी जो पैनल है जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं आईपीसीसी। ओके, तो अब आते हैं हम फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर पे जो कि है हमारा वर्षा का पीएच निम्नलिखित चार स्थानों जैसे कि क, ख, ग और घ दिया गया है पे मापा गया तो किस स्थान पर अम्ल का जो निक्षेपण है वो हुआ था? तो इसका ऑप्शन आपका दो नंबर होगा जो कि है ख 6.2, तो इसको आप नोट कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है 42 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन ओजोन ह्रास के लिए जिम्मेदार नहीं है। तो इसका ऑप्शन आपका तीन नंबर होगा जो कि है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ओरोकार्बन। अगला जो क्वेश्चन है 43 है, तो इसमें आप नोट करेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा जीव जो है, कौन सा ऐसा प्राणी है जो बहुत ही मात्रा में सांद्रित मूत्र का विसर्जन करता है, यानी कि अपने बाथरूम को निकालता है। तो इसमें आप ऊँट को नोट आउट कर सकते हैं, नोट पे आप टिक कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है 44 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण के अनिश्चित, जिसको हम लोग बोलते हैं गैस बिंदु का स्रोत उदाहरण है। तो इसमें आप एक नंबर पर टिक कर सकते हैं जो कि कृषि क्षेत्र में होने वाला अपवाह। अगला जो क्वेश्चन है 45, तो इसमें आप नोट कर सकते हैं कि वायु प्रदूषण या फिर इसको नियंत्रण यानी कि इसको रोकने के लिए जो अधिनियम लागू किया गया था वो कब, तो ये ऑप्शन आपका तीन नंबर होगा जो कि 1981 में इसे लागू किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है हमारा 46 है, तो इसमें आपको करना है कि U N F C C का मुख्य उद्देश्य किससे संबंधित है। वन नंबर में टिक कर सकते हैं, ग्रीन हाउस गैस से इसका संबंध है। अब इसका फुल फॉर्म क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Framework Convention on Climate Change. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारा 47 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सी अपशिष्ट नवीनीकरण विधि नहीं है। तो इसमें आप ऑप्शन टिक कर सकते हैं सेकंड वाला जो कि अपशिष्ट सांद्रण। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे जो कि हमारा 48 नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि अस्पतालों के विश्वासन अपशिष्ट नियंत्रण के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है, यानी कि जो डॉक्टरी जो चीज़ें यूज़ की जाती है ना स्पेशली जो हॉस्पिटल में, तो वहाँ से जो बचे हुए जो ख़राब चीज़ें होती हैं तो उनको एक तरह से पूरा ख़त्म करने के लिए क्या विधि है। तो आप इसमें एक नंबर टिक कर सकते हैं जो भस्मीकरण। भस्मीकरण का मतलब होता है जलाना, किसी चीज़ को जला के राख कर देना। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे चूँकि हमारा 49 है, तो इसमें आपको करना है कि जल स्रोतों में जीवों की उपस्थिति के आकलन के लिए कौन सी विधि है। तो इसमें आप दो नंबर टिक कर सकते हैं जो कि है डू. अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि 50 नंबर है, जो कि हमारा एनबीए की स्थापना किस अधिनियम के अंतर्गत हुई थी। तो इसमें आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है तीन नंबर, जो कि जैव विविधता के अधिनियम के अंतर्गत, यानी कि बायोडाइवर्सिटी के अंतर्गत इसकी स्थापना हुई थी। तो ये हमारा पेपर कंप्लीट हो गया। अब हम आगे आते हैं तो अगला जो हमारा पेपर है जो कि आप देख सकते हैं, जो कि हमारा है जून 2023 का पेपर है। अब इसको भी हम अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं।
तो इसमें का फर्स्ट जो एमसीक्यू दिया गया है आप देख सकते हैं, जो कि है हमारा उस समिति के अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने आवर कॉमन फ्यूचर सिस रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत की थी। तो ये जो बुक है हमारा आवर कॉमन फ्यूचर, तो ये जो रिपोर्ट है इसका करेक्ट ऑप्शन आपका तीन नंबर होगा, जो कि है ग्रो हार्लिम ब्रंटलैंड। अगला जो दो नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव रचित पर्यावरण नहीं है। तो इनमें से कौन सा है जो मनुष्य के द्वारा रचित पर्यावरण नहीं है। तो ये जो हमारा फर्स्ट वाला इसका ऑप्शन करेक्ट होगा, जो कि है फलों के बाग। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि तीन नंबर है, तो कि 1992 में पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, जो कि यहाँ पर इसका शॉर्ट फॉर्म दिया गया है U N C E D, जो आयोजित किया गया था। इसमें आपका ऑप्शन जो होगा दो नंबर सही होगा, रियो डी जेनेरियो में। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा चार नंबर है, पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है। तो इसका ऑप्शन जो होगा चार नंबर करेक्ट होगा, जो कि है पारितंत्र आमाप और जटिलता में अत्यधिक विरोधाभास को प्रदर्शित करना, आपका ऑप्शन सही होगा। अगला जो पाँच नंबर एमसीक्यू दिया गया है वो है हमारा आहार श्रृंखला में शाक भक्षी प्रदर्शित करते हैं। तो इसका ऑप्शन करेक्ट दो नंबर होगा, जो कि है हमारा पोषी सतह दो। अगला जो क्वेश्चन है छह नंबर है कि पृथ्वी की सतह पर सल्फर का सबसे बड़ा भंडार है। तो ये चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा? तो फर्स्ट वाला इसमें करेक्ट होगा, जो कि है मृदा और अवसाद, यानी कि मिट्टी और उसमें जो भी अवसाद होते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि है हमारा सात नंबर कि निम्नलिखित में से किसको प्राथमिक समुदाय कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन तीन नंबर सही होगा, जो कि है घास। अगला जो क्वेश्चन है जो कि आठ नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि मरुस्थल पारितंत्र में प्रमुख परभक्षी जो पक्षी है वो कौन सा है। तो इसका ऑप्शन एक नंबर होगा, जो कि जो कि है कैलोटिक वर्सिकलर, इसको आप नोट कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है जो कि नौ नंबर है कि एक जलीय पारितंत्र में ऐसा असंलग्न जीव जो वायु, जल और अंतर्पृष्ठ पर रहता है वह कहलाता है हमारा, उसे हम लोग क्या कहते हैं? दो नंबर होगा, जो कि तरनकर। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि दस नंबर है, तो ये जो क्वेश्चन है हमारा कि महासागर में डैश मंडल या फिर जोन उथलता होता है और यह उच्च उत्पादकता वाली सपोजिस में समृद्ध होता है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो तीन नंबर होगा, जो कि है वेला पर्वत। अगला जो क्वेश्चन है जो कि ग्यारह नंबर है, तो इसमें आप नोट करेंगे कि निम्नलिखित में से कौन से वन में सबसे अधिक विविध समुदाय होते हैं, यानी कि कौन सा ऐसा जंगल है जहाँ पर डिफरेंट टाइप के समुदाय या पेड़ पौधों की जातियाँ पाई जाती है। तो ये ऑप्शन आपका दो नंबर होगा, जो कि है शीतोष्ण सदाबहार के जो वन होते हैं ना, यहाँ पर प्रचुर मात्रा में पौधों की किस्में या फिर इनकी वैरायटी मिलती है।
अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि है बारह नंबर, पौधे से वाष्प के रूप में जल की हानि जो होती है उसे हम क्या कहते हैं? तो ये तो बहुत ईजी है, ये अगर आपने साइंस पढ़ा होगा तो वहाँ पर भी आपने पढ़ा होगा कि वाष्पोषण की क्रिया के थ्रू ये जो चीज़ें होती है, तो ये हमारा ऑप्शन तीन नंबर होगा वाष्पन। तो अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि तेरह नंबर है। तो इसमें आपको नोट करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा सूखा का एक आर्थिक प्रभाव है, यानी कि सूखा जब होती है ना, जब एक तरह से पौधे सूख जाते हैं तो सूखा का कारण क्या है? तो इसमें आप जो ऑप्शन नोट करेंगे वो दो नंबर होगा जो कि हमारा है फसल की हानि के कारण इसका प्रभाव पड़ता है। अब हम अगले क्वेश्चन में जाते हैं जो कि हमारा चौदह नंबर है। तो इसमें आपको नोट करना है कि पश्चिमी और मध्य भारत के दक्कन और मालवा के पठारों में पाई जाने वाली जो मृदा का प्रकार यानी कि मिट्टी का प्रकार, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका दो नंबर सही होगा जो कि है लाल मृदा यानी कि लाल मिट्टी। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि पंद्रह नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा भूमि निम्नलिखित का प्रमुख कारण नहीं है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो तीन नंबर सही होगा जो कि है जल संभरण का विकास। अब अगला जो क्वेश्चन है सोलह नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि उष्णकटिबंध वर्षा प्रचुर वन के बारे में इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, यानी कि चारों ऑप्शन में से कौन सा बात जो है वो सही नहीं है। तो इसमें आप नोट करेंगे चार नंबर वाला सही है जो कि है वर्षा प्रचुर वन सिर्फ अमेजन और नील बेसिन के आसपास पाए जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है जो कि सत्रह नंबर है, तो इसमें आपको नोट करना है कि यहाँ आकलन किया गया है कि भारत को अपनी पारिस्थितिक और आर्थिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए डैश प्रतिशत क्षेत्र में वन क्षय करना चाहिए। तो इस कितनी प्रतिशत में वो एक तरह से वन क्षय करनी चाहिए, तो ये आपका ऑप्शन तीन वाला होगा जो कि थर्टी थ्री परसेंट करनी चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है अठारह नंबर है, आपको करना है कि एन टी एफ पी का पूरा नाम क्या है। सबसे पहले मैं इसका फुल फॉर्म इंग्लिश में आपको बता दूं, जो कि है हमारा नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो एक नंबर है जो कि है नए लकड़ी आधारित वन उत्पादक। अगला जो क्वेश्चन है जो कि उन्नीस नंबर है, तो इसमें करना है कि निम्नलिखित में से कौन सी विविधता को विविधता की मूलभूत मुद्रा कहा जाता है। तो इसमें से करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो चार नंबर है जो कि है आनुवंशिक और प्रजाति विविधता दोनों इसमें आती है। अब आते हैं बीस नंबर क्वेश्चन में, तो इसमें करना है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा जैव भौगोलिक क्षेत्र सर्वाधिक क्षेत्रफल में फैला हुआ है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो तीन नंबर सही है जो कि है गंगा का मैदान। अब आते हैं हम ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर में, तो ये हमारा ट्वेंटी वन जो है भारत के लगभग दो तिहाई स्थापित जो पादप समिति है ना, पादप समिति का मतलब होता है एक तरह से पेड़ पौधे का जो समुदायक है या फिर उनका जो वर्ग है। इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो दो नंबर जो कि है हिमालय में, आप इसको टिक कर सकते हैं। हम आते हैं ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन में, तो इसमें करना है कि भारत एक बहुविविधता वाला देश है, इसके अंतर्गत निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है। मतलब यहाँ पर चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सत्य नहीं है यानी कि सही नहीं है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन तीन वाला सही कर सकते हैं जो कि विश्व के थर्टी फोर जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी में हॉटस्पॉट के रूप में छः हॉटस्पॉट भारत में है। ये जो है पूरी तरह से गलत है, तो इसको आप नोट कर सकते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि है हमारा थर्टी थ्री, तो इस पे आपको करना है कि भारत में पहली तरंग और ज्वारी ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई थी। तो इसका ऑप्शन दो वाला सही होगा, जो कि है गुजरात में हर्षल ग्रीक, आप इसको या फिर क्रीक भी बोल सकते हैं, इसको आप टिक कर सकते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि ट्वेंटी फोर है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन से स्रोत से भारत में सर्वाधिक बिजली प्राप्त की जाती है, यानी कि सबसे अधिक मात्रा में बिजली को उत्पन्न किया जाता है और प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका एक नंबर सही होगा, जो कि ये हाइड्रो पावर या फिर इसको हम लोग पन बिजली भी बोलते हैं, दोनों में से कोई एक आप कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव है, तो इसमें आपको करना है कि ग्रामीण भारत में ऊर्जा के निम्नलिखित में से किस स्रोत का अधिकतम उपयोग किया जाता है, यानी कि ऊर्जा के रूप में सबसे अधिक जो है वो बायोगैस का प्रयोग किया जाता है। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 26 है, तो इसमें आपको करना है कि वो अधिकतम जनसंख्या जिससे प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी के दिए गए सतह पर पृथ्वी के संसाधनों द्वारा समर्थित किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं। ये जो ऑप्शन एक वाला सही होगा जो कि है प्रतियोगी धारणा क्षमता, यानी कि टेक्नोलॉजी धारण करने की जो क्षमता होती है, जो एबिलिटी होती है, तो इसको आप नोट कर सकते हैं। अब अगला जो क्वेश्चन है जो कि 27 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रजातियों के चयनात्मक विनाश का एक उदाहरण है। तो ये ऑप्शन एक नंबर होगा जो कि है यात्री कबूतर को। अगला जो हमारा क्वेश्चन है 28, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी भारत के अर्धशुष्क क्षेत्रों में पाई जाने वाली आक्रामक प्रजाति है। तो ये तीन नंबर ऑप्शन सही होगा जो कि है मॉस्क्यूटो यानी कि मच्छर। अगला जो क्वेश्चन हमारा 29 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव विविधता का वही स्थल संरक्षण नहीं है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो चार नंबर होगा जो कि है प्राणी पार्क, जिसको हम लोग इंग्लिश में जूलॉजिकल पार्क भी बोलते हैं। अब हम 30 नंबर क्वेश्चन में आते हैं, तो देखिए इसमें आपको मैचिंग करना है, ये आप देख सकते हैं, इसमें से जो सही होगा आपको इसको मैचिंग करना है। देखिए इसके पहले वाला भी जो मैंने question paper आपको बताया उसमें भी मैंने आपको दिया था करने के लिए। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा थर्टी वन है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण का अनिश्चित स्रोत है। तो इसमें आपको करना है चार वाला ऑप्शन जो कि है कृषि वाहन का जो जल होता है ना। अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं जो कि थर्टी टू है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक प्रदूषित नहीं है। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो प्राकृतिक प्रदूषित नहीं है। तो इसमें से हमारा तीन वाला जो होगा वो करेक्ट होगा जो कि है कुहासा, जिसको हम लोग फॉग भी बोलते हैं, या ना।
ठंडी में जो कुहासा होता है ना, तो यह प्राकृतिक प्रदूषण नहीं है। अगला जो क्वेश्चन है जो कि थर्टी थ्री है, टीडीएस का पूरा नाम क्या है? तो इसका ऑप्शन तीन वाला होगा जिसका फुल फॉर्म होता है टोटल डिसॉल्व सॉल्यूशन। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि थर्टी फोर है, तो इसमें आपको करना है डेसिबल मापन करता है, तो इसका ऑप्शन तीन वाला करेक्ट है कि ध्वनि के तारतम्य और तीव्रता का मापन करता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है थर्टी फाइव है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सी संकटदायी अपशिष्ट की विशेषता नहीं है। अपशिष्ट का मतलब होता है जो कचरा पदार्थ होता है ना, जो गंदे पदार्थ होते हैं जिसका हम लोग यूज़ नहीं करते हैं उसको कहते हैं। तो ये नहीं है कौन सा, तो आपको एक नंबर ऑप्शन टिक करना है। थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा संकटदायी अपशिष्ट का भौतिक उपचार नहीं है? तो ये हमारा ऑप्शन दो वाला सही होगा। अनुपन को आप टिक कर सकते हैं दो वाला ऑप्शन को। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि थर्टी सेवन है कि जब अनेक उद्योग और शहरी क्षेत्र में अपशिष्ट के निस्तारण के लिए पर्याप्त खाली स्थान नहीं होता है तो समांतर निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो इसका ऑप्शन दो वाला सही होगा जो कि समुद्र में क्षेपण के कारण। अगला जो क्वेश्चन है थर्टी एट है कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी कि आईपीसी की स्थापना हुई थी। तो ये भी सेकंड आपका ऑप्शन करेक्ट होगा जो कि 1986 में इसकी स्थापना हुई थी। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि है थर्टी नाइन, तो इसमें आपको करना है कि ओजोन की अधिकतम सांद्रता पाई जाती है। तो ये हमारा ऑप्शन एक वाला सही होगा जो कि है क्षोभ मंडल या फिर ट्रोपोस्फेयर भी आप नोट कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है चालीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का प्रभाव नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा तीन नंबर होगा जो कि हृदय और फेफड़े संबंधित जो समस्याएँ होती है वो इससे नहीं होती है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है हमारा फोर्टी वन, तो इसमें आपको करना है कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन 2002 का आयोजन किया गया था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा चार, तो पेरिस में इसका आयोजन किया गया था। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 42 है, तो इसमें करना है कि निम्नलिखित में से किस शहर में राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम की एक क्षेत्रीय शाखा स्थित की गई थी? तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है दो होगा, नई दिल्ली में। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा 43 है कि भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि राज्य का प्रयास होगा कि वह पर्यावरण की सुरक्षा करे एवं उसका सुधार करे तथा देश के वनों और वन जीवों को रक्षा प्रदान करे? तो ये किस आर्टिकल में कहा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन तीन वाला होगा जो कि आर्टिकल 52 में कहा गया है। अब अगला जो क्वेश्चन दिया गया है 44 है, तो इसमें आपको करना है कि 10,000 ईस्वी पूर्व से लगभग 1800 ईस्वी पूर्व के बीच जनसंख्या में वृद्धि के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारण व्यापक रूप से इस कारण थे। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो दो नंबर है जो कि है हमारा उच्च जन्म दर और अल्प मृत्यु दर। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि 45 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से किस रोग को आनुवंशिक नहीं माना जाता है। कौन सी ऐसी बीमारी है जिसको हम लोग आनुवंशिक नहीं मानते हैं? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो तीन नंबर होगा, जो कि साइजोफोनिया जो है वो आनुवंशिक बीमारी नहीं है। तो अब हम आगे आते हैं जो कि 46 है, तो इसको भी आपको खुद से करना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो कि हमारा 47 है, तो इसमें साइलेंट वैली, जिसको हिंदी में हम लोग शांत घाटी कहते हैं, यह किस नदी पर स्थित है? तो ये नदी जो है इसको साइलेंट वैली क्यों बोलते हैं, ये आप सर्च कर सकते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग इसकी कहानी है। तो ये जो है इसका ऑप्शन एक नंबर होगा, जो कि पेरियार नदी पर ये स्थित है। तो अगला जो क्वेश्चन है 48 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरणीय नीति शास्त्र के नए नियमों को बनाने के लिए एक कारण नहीं है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो दो नंबर होगा, जो कि हमारा साइंस और टेक्नोलॉजी की उन्नति। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि हमारा 49 है कि निबंध द लैंड एथिक, जिसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं भूमि का नीति शास्त्र है, तो इस किताब को किसने लिखा है? तो इसका ऑप्शन करेक्ट जो होगा इस बुक को लिखा है एल्डो लेपोर्ड ने लिखा है, तो इसको आप नोट कर सकते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि 50 नंबर है, तो कि इसमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है? तो इसमें तीन वाला जो ऑप्शन दिया गया है कि पर्यावरण अभियांत्रिक, जिसको इंजीनियरिंग बोलते हैं, और सिविल इंजीनियरिंग इसको हम लोग अभियांत्रिक बोलते हैं, और साथ में आर्किटेक्चर जैसे विषय सम्मिलित नहीं होते हैं। सो गाइज यहाँ पर हम लोगों ने दो पेपर को अच्छे से डिस्कस किया। तो ऐसे ही आप अपना सपोर्ट बनाए रखिए और आगे आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा, उससे मुझे आइडिया लगता है कि मैं किस टॉपिक पे बनाऊं। और last, thanks for watching this video, bye, take care and all the best for your exam. Thirty six, निम्नलिखित में से कौन सा संकटदायी अपशिष्ट का भौतिक उपचार नहीं है? तो ये हमारा ऑप्शन दो वाला सही होगा, अनुपन को आप टिक कर सकते हैं दो वाला ऑप्शन को। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 37 है कि जब अनेक उद्योग और शहरी क्षेत्र में अपशिष्ट के निस्तारण के लिए पर्याप्त खाली स्थान नहीं होता है तो समांतर निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो इसका ऑप्शन दो वाला सही होगा, जो कि समुद्र में क्षेपण के कारण। अगला जो क्वेश्चन है 38 है कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी कि आईपीसी की स्थापना हुई थी। तो ये भी सेकंड आपका ऑप्शन करेक्ट होगा, जो कि 1986 में इसकी स्थापना हुई थी। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि है 39, तो इसमें आपको करना है कि ओजोन की अधिकतम सांद्रता पाई जाती है। तो ये हमारा ऑप्शन एक वाला सही होगा, जो कि है क्षोभ मंडल या फिर ट्रोपोस्फेयर भी आप नोट कर सकते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है चालीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का प्रभाव नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा तीन नंबर होगा, जो कि हृदय और फेफड़े संबंधित जो समस्याएं होती है वो इससे नहीं होती है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा फोर्टी वन, तो इसमें आपको करना है कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन 2002 का आयोजन किया गया था, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा चार, तो पेरिस में इसका आयोजन किया गया था। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि 42 है, तो इसमें करना है कि निम्नलिखित में से किस शहर में राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम की एक क्षेत्रीय शाखा स्थित की गई थी? तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है दो होगा, नई दिल्ली में। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा 43 है कि भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि राज्य का प्रयास होगा कि वह पर्यावरण की सुरक्षा करे एवं उसका सुधार करे तथा देश के वनों और वन जीवों को रक्षा प्रदान करे? तो ये किस आर्टिकल में कहा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन तीन वाला होगा जो कि आर्टिकल 52 में कहा गया है। अब अगला जो क्वेश्चन दिया गया है 44 है, तो इसमें आपको करना है कि 10,000 ईस्वी पूर्व से लगभग 1800 ईस्वी पूर्व के बीच जनसंख्या में वृद्धि के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारण व्यापक रूप से इस कारण थे। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो दो नंबर है, जो कि है हमारा उच्च जन्म दर और अल्प मृत्यु दर। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि 45 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से किस रोग को आनुवंशिक नहीं माना जाता है? कौन सी ऐसी बीमारी है जिसको हम लोग आनुवंशिक नहीं मानते हैं? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो तीन नंबर होगा, जो कि साइजोफोनिया जो है वो आनुवंशिक बीमारी नहीं है। तो अब हम आगे आते हैं जो कि 46 है, तो इसको भी आपको खुद से करना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो कि हमारा 47 है, तो इसमें साइलेंट वैली जिसको हिंदी में हम लोग शांत घाटी कहते हैं, यह किस नदी पर स्थित है? तो ये नदी जो है इसको साइलेंट वैली क्यों बोलते हैं ये आप सर्च कर सकते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग इसकी कहानी है। तो ये जो है इसका ऑप्शन एक नंबर होगा जो कि पेरियार नदी पर ये स्थित है। तो अगला जो क्वेश्चन है 48 है, तो इसमें आपको करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरणीय नीति शास्त्र के नए नियमों को बनाने के लिए एक कारण नहीं है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो दो नंबर होगा, जो कि हमारा साइंस और टेक्नोलॉजी की उन्नति। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि हमारा 49 है कि नेवन द लैंड एथिक, जिसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं भूमि का नीति शास्त्र है, तो इस किताब को किसने लिखा है? तो इसका ऑप्शन करेक्ट जो होगा इस बुक को लिखा है एल्डो लेपोर्ड ने लिखा है, तो इसको आप नोट कर सकते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि 50 नंबर है, तो कि इसमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है? तो इसमें तीन वाला जो ऑप्शन दिया गया है कि पर्यावरण अभियांत्रिक जिसको इंजीनियरिंग बोलते हैं और सिविल इंजीनियरिंग इसको हम लोग अभियांत्रिक बोलते हैं, और साथ में आर्किटेक्चर जैसे विषय सम्मिलित नहीं होते हैं। सो गाइज यहाँ पर हम लोगों ने दो पेपर को अच्छे से डिस्कस किया। तो ऐसे ही आप अपना सपोर्ट बनाए रखिए और आगे आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा, उससे मुझे आइडिया लगता है कि मैं किस टॉपिक पे बनाऊं। और last, thanks for watching this video, bye, take care and all the best for your exam.